नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently New York ने New Delhi को, इंडिया की कैपिटल को बीट कर दिया है Air Pollution के मामले में। और दुनिया भर में आप देखोगे इस टॉपिक ने हेडलाइन बनाई है कि New York की एयर क्वालिटी अब New Delhi से बदतर हो चुकी है। यहाँ पे आप देख पाओगे जो गल्फ का मीडिया है ये भी इसे रिपोर्ट कर रहा है, इंडियन मीडिया तो रिपोर्ट करेगा ही। और ये आपके सामने कुछ तस्वीरें हैं यूएसए की आइकॉनिक सिटी New York की। By the way New York USA की कैपिटल नहीं है, बट बाय फार इनकी मोस्ट प्रॉस्परस और सबसे फेमस सिटी है अराउंड द वर्ल्ड। और यहाँ पे आप देख पाओगे यूजुअली New York ऐसा दिखता था, और अब आज के समय आप अगर New York की दूर से फोटो लेने की कोशिश करोगे तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा। आप कह सकते हैं New Delhi का भी हाल ना ऐसा नहीं होता होगा जो आज के समय New York का हो रखा है। और आप अगर लाइव एयर क्वालिटी इंडेक्स देखोगे, global live air quality index, तो वहां पर भी ये चेंज आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख पाओगे वेबसाइट I Q air dot com. वैसे आप अगर पुराने इंडेक्स देखोगे तो वहाँ पे New Delhi टॉप पे होगा, बट जो लाइव इंडेक्स है यहाँ पे आप देख पाओगे डेट लिखी है 8 जून 2023, जो लाइव इंडेक्स है इसमें आप नोटिस करोगे यूएसए का शहर New York टॉप पे, डेट्रॉइट भी आप देखो तो नंबर 3 पे आपको मिलेगा, ढाका नंबर 2 पे है, तेल अवीव इजराइल की जो कैपिटल, जो इंडिया मानता है कि तेल अवीव इजराइल की कैपिटल है, इजराइल खुद क्लेम करता है कि इनकी कैपिटल जेरूसलम है, तो एटलीस्ट तेल अवीव यहाँ पे आप देखोगे ये भी आपको रैंक 4 पे मिलेगा, कोलकाता रैंक 5 पे है, पाकिस्तान का लाहौर रैंक 7 पे और New Delhi अब रैंक 8 पे आ चुका है। अब यहाँ पे आप कहोगे New York और इवन डेट्रॉइट ये इतना ज़्यादा ऊपर कैसे पहुंच गए? यूएसए में तो देखिए क्लीन एयर, फ्रेश एयर, इसको ये काफ़ी एडवर्टाइज करते हैं, तो यूएसए में ये सब कैसे हो गया? डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। A lot to know, a lot to discuss as always. मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, अप्रैल के महीने में वो कौन सा पहला अमेरिकी राज्य है जिसने हिंदू फोबिया को कंडेम किया? इसका पूरा इन्होंने रेजोल्यूशन पास किया था अपने असेंबली में कि हिंदू फोबिया को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। बताइए वो कौन सा अमेरिकी राज्य था, पहला अमेरिकी राज्य था जिसने ये कदम उठाया था? ये है यहाँ पे आपकी option, New Jersey, Georgia, New York या फिर टेक्सास। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। ना पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि जो आज के समय New York में हो रहा है ऐसा नहीं है कि बस कल सुबह स्टार्ट हुआ, ये कई दिनों से हो रहा है। लोगों ने इनिशियली सोचा कि कुछ घंटों तक होगा, फिर लगातार कुछ दिन बीत गए। अब तो देखिए सरकार ने, यूएसए की गवर्नमेंट ने New York के सिटीजन्स को ये बोलना स्टार्ट कर दिया है कि जो एन नाइन्टी फाइव मास्क था, जो कोविड के टाइम में काफ़ी फेमस हुआ था, इसे पहनना स्टार्ट कर दीजिए, नहीं तो जो ये डर्टी एयर पार्टिकल्स हैं ये आपकी बॉडी के अंदर जा सकते हैं, आपकी बॉडी को नुकसान हो सकता है। तो यूएसए को आज के समय ये सब करना पड़ रहा है अपने शहर New York में। और इसका रीज़न क्या है, why is this happening? Reason है कनाडा। एक्चुअली अमेरिकन मीडिया ना खुद जब इस पूरे टॉपिक को रिपोर्ट कर रहा था तो उन्होंने बार बार New Delhi का एग्जाम्पल दिया है। बार बार एग्जाम्पल देकर ये कहा कि हम कहते रहे एक टाइम पर कि New Delhi में बहुत ज़्यादा Air Pollution है, बट जो एक बड़ा रीज़न था New Delhi के पोल्यूशन का, ऑलमोस्ट सेम रीज़न New York का बन चुका है। और वो रीज़न है आग, फायर। यहाँ पे आप देख पाओगे, ये जो आप आग देख रहे हो ना, ये कनाडा की है। जी हाँ, कनाडा की। आप अगर वर्ल्ड मैप पे देखोगे तो New York के सीधा नॉर्थ में आपको कनाडा दिखेगा। एक्चुअली ये मैं आपको दिखाई देता हूँ, ये हमारा प्यारा भारत हो गया, और यहाँ से ऑल द वे अगर हम जाएं, यहाँ पे आपको दिख जाएगा यूएसए। यूएसए में यहाँ पर आप नोटिस करोगे आपको दिखेगा New York. New York इनका बड़ा राज्य है, और New York के नॉर्थ में आपको दिखेगा कनाडा। ठीक है, यहाँ पे आप देख पाओगे कनाडा स्टार्ट हो जाता है। और कनाडा में ना ओंटारियो और क्वेबेक, यहाँ पे बहुत बड़े इनके जंगल हैं। इन जंगलों में आग लग चुकी है, वाइल्ड फायर फैल चुकी है। और इंडिया में भी आप देखोगे स्टबल बर्निंग की वजह से ना काफ़ी बार New Delhi में पोल्यूशन हो जाता है। और इस केस में भी यही हुआ है, जब अनकंट्रोलेबल तरीके से आग फैल जाती है, उसका धुआं निकलता है ना, और स्पेशली यूएसए के केस में तो वाइल्ड फायर है, इसकी वजह से ना सिर्फ New York, अब एक एक करके बहुत सारे जो इनके शहर हैं, बहुत सारी जो इनकी स्टेट्स है, वहां पर स्मॉग फैल रहा है, एयर क्वालिटी लगातार बदतर होती जा रही है। और अगर आपका यहाँ पर क्वेश्चन है कि सुना था कनाडा तो बड़ा ठंडा देश है, यहाँ पर वाइल्ड फायर कैसे आ गई? देखो कनाडा की पहली बात तो अगर आप पॉपुलेशन डेंसिटी देखोगे ना, तो ज़्यादातर कनेडियंस आपको इस लाइन, ये जो इमेजिनरी लाइन है, इसके नीचे मिलेंगे। नॉर्थ में तो कनेडियंस बहुत कम रहते हैं क्योंकि ठंड बहुत ही वहाँ पर ज़्यादा है, कुछ एग्रीकल्चर वगैरह करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो ज़्यादातर जो इनके बड़े शहर हैं, वैंकूवर, ओटावा, टोरंटो, मॉन्ट्रियल, ये सब आपको साउथ में मिलेंगे। और इसका रीज़न यही है कि यहाँ पर टेम्परेचर इतना ठंडा होता नहीं है, उल्टा गर्मियों में तो ना कनाडा आज के समय अपनी हॉटेस्ट समर फेस कर रहा है। गर्मी इतनी ज़रा बढ़ गई है कि इनके काफ़ी सारे जंगलों में बिल्कुल नमी ख़त्म हो गई है, पत्ते बिल्कुल सूख गए हैं, और जब पेड़ पत्ते बिल्कुल सूख जाते हैं तो ऑटोमेटिकली किसी ना किसी कारण की वजह से ना वाइल्ड फायर आराम से फैल जाती है। ये कारण काफ़ी बार मैनमेड हो सकता है, किसी ने कहीं पर कैंप की कुछ आग लगाई, भूल गया, आग फैल गई। काफ़ी बार ये भी देखा गया है कि एक इलाके में ह्यूमिडिटी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि उसके बाद लाइटनिंग की वजह से आग फैल जाती है और उसके बाद लगातार आग बाकी जंगलों में फैलती रहती है। और आज के समय कनाडा ना अपनी वाइल्ड फायर को कंट्रोल नहीं कर पा रहा और इसका सारा धुआं लगातार आ रहा है यूएसए में, क्योंकि विंड का जो फ्लो है ये नॉर्थ से साउथ में जाता है। और कनाडा और यूएसए के जो बहुत सारे एनवायरमेंटल एक्सपर्ट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि अमेरिकन्स और कनेडियंस को इसकी आदत डालनी होगी। ये ऐसा नहीं है कि इस साल हुआ है अगले साल नहीं होगा। क्लाइमेट चेंज एक रियलिटी है, इसकी वजह से ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर बढ़ रहा है। गर्मियां कनाडा में जितनी ज़्यादा भीषण होगी उतना ज़्यादा स्मॉग वाइल्ड फायर का नीचे यूएसए पर आएगा। और अभी तो देखिए यूएसए की जो नॉर्दर्न स्टेट्स हैं वही सफ़र कर रही हैं। धीरे धीरे कोई बड़ी बात नहीं है कि जो ये स्मॉग है ये विंड आराम से साउथ की तरफ भी कैरी करके लेके जाए। और ये हो सकता है कि हर साल ना एक न्यू नॉर्मल बन जाए। और इसका कोई प्रॉपर इलाज है नहीं, कोई शॉर्ट टर्म इलाज इसका एग्जिस्ट करता नहीं है। हाँ, एक काम हो सकता है कि यूएसए और कनाडा मिलकर अग्निशामकों की एक बहुत बड़ी टीम बना दे जो हमेशा रेडी रहे इन वाइल्ड फायर से लड़ने के लिए। अभी के लिए तो बाइडन ने यही किया है। यहाँ पे आप देख पाओगे जो बाइडन की ट्वीट है, इन्होंने ये कहा है कि 600 अमरीकी अग्निशामक हमने कनाडा में भेज दिए हैं इक्विपमेंट के साथ, सपोर्ट के साथ, कि जाओ कनाडा में जो ये आग लगी हुई है ये बुझा कराओ। नाउ 600 मेरे हिसाब से बहुत कम है, जो स्कोप है का कुछ मतलब ऊँट के मुंह में जीरे के बराबर है, कुछ इससे होने नहीं वाला। इनको मोस्ट प्रॉब्ली आने वाले सालों में एक बड़ी अग्निशामकों की टीम बनानी होगी, सरकारों को एक्स्ट्रा पैसा खर्चना होगा, इंश्योर करना होगा कि जैसे ही आग लगती है, क्योंकि इनके पास सैटेलाइट इमेजेस तो रेडी रहती हैं, ठीक है, तो जैसे ही कहीं पर आग की रिपोर्ट आ गई इमीडिएटली वहां पर जाओ हज़ारों अग्निशामक लेकर, क्योंकि फॉरेस्ट फायर होती है ये, ऐसा नहीं है कि आप किसी बिल्डिंग की जो आग है बुझाने के लिए जा रहे हो, हम यहाँ पे एक बड़े फॉरेस्ट की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर अग्निशामकों को जल्दी से काम करना होगा, उससे जो ये स्मॉग है कम हो सकता है। वैसे ऑल टुगेदर ये इसका कोई कंप्लीट सॉल्यूशन भी नहीं है, बट एटलीस्ट मैं कहूँगा जो दृश्य अभी New York में आ रहे हैं वैसे तो नहीं आएंगे। नाउ फाइनली वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि which is the first American state to pass a resolution condemning Hinduphobia. तो सही उत्तर यहाँ पे New York नहीं है, सही उत्तर यहाँ पे है जॉर्जिया। यहाँ पे आप देख पाओगे जॉर्जिया हाल ही में पहला अमेरिकी राज्य बना जिसने हिंदूफोबिया के अगेंस्ट एक रेजोल्यूशन पास किया था। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि unacademy के upsc कोर्सेज पर एक मैसिव डिस्काउंट शुरू हो चुका है। ये डिस्काउंट तीन दिन तक चलेगा। यहाँ पे आपको अप टू 40% डिस्काउंट मिल रहा है ऑन unacademy क्वालिटी कोर्सेज। तो कमेंट सेक्शन में जाइए, कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में आपको मिलेगा ये लिंक। इस लिंक में यहाँ पे आपको दिख जाएगा आइकॉनिक कॉम्बो का पैकेज, ये क्लिक करना है आपको और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का आइकॉनिक कॉम्बो पैकेज। यहाँ पे upsc प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों की तैयारी आपकी इकट्ठी होगी और जो 36 मंथ का कोर्स है यहाँ पे आपको मिलेगा हाईएस्ट डिस्काउंट अगर आप यूज करते हैं कोड PD10, तो अपने आप प्राइसेस गिरने स्टार्ट हो जाएंगे and you will be able to save a lot of money for just three thousand rupees a month. आप घर बैठ के upsc प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की तैयारी कर सकते हैं। So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening. May the gods watch over you.